नींबू के ये चमत्कारी टोटके आपके किस्मत बदल देंगे, एक बार आजमा कर देखिए। दोस्तों, लोग बराबर मेहनत करते हैं, जिनमें से किसी का सपना पूरा हो जाता है और किसी का नहीं होता। आजकल की ज़िंदगी में ऐसे कई लोग हैं जिनको सफलता तो कम मिलती है, लेकिन असफलता उनका पीछा नहीं छोड़ती। तांत्रिक ग्रंथ में कई ऐसे टोटके बताए गए हैं जिनको करने से इंसान अपनी सोई हुई तकदीर को जगा सकता है। हालांकि इनका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, लेकिन सालों से लोग इनको आजमा रहे हैं और सफल भी हो रहे हैं। ऐसे ही हम कुछ ऐसे चमत्कारी टोटके लेकर आए हैं आपके लिए, जिनका एक बार आप प्रयोग ज़रूर करें और अपनी बंद किस्मत को आप खोलने की कोशिश करें। पहला उपाय ये है कि अगर आप बुरी नज़र से बचना चाहते हैं तो यह उपाय आप ज़रूर आजमाएं। घर में यदि किसी सदस्य को बुरी नज़र लग गई है तो यह टोटका आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। आप पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से सिर से पैर तक सात बार नींबू उतार लें। इसके बाद नींबू के चार टुकड़े कर दें और उसको किसी सुनसान जगह पर फेंक दें। ध्यान रखें कि नींबू के टुकड़े फेंकने के बाद पीछे मुड़कर बिल्कुल ना देखें। दूसरा, बिजनेस में वृद्धि के लिए अगर आप चाहते हैं कि बिजनेस में आपका वृद्धि हो, बिजनेस जो है आपका अच्छा से चले, अच्छा इनकम हो, तो अगर आपके जीवन में आप अब तक जी तोड़ मेहनत करने के बाद भी आपका जो काम धंधा है वो अच्छा नहीं चल रहा है और आप चाहते हैं कि वो बिज़नेस जो है अच्छा चले, अच्छा इनकम हो, तो आपको बस इतना सा करना है कि शनिवार के दिन नींबू को लेकर, एक नींबू लीजिए, नींबू को लेकर उसे दुकान या ऑफिस के चारों दीवारों पर स्पर्श कराइए। इसके बाद नींबू के चार टुकड़े कर लें और चौराहे पर जाकर चारों दिशाओं में नींबू का एक एक टुकड़ा फेंक दें। ऐसा करने से नेगेटिव एनर्जी का नाश होता है और बिजनेस या दुकान में फिर से वृद्धि होने लगती है। तीसरा है सोई हुई किस्मत को जगाने के लिए। अगर आप अपनी सोई हुई किस्मत को जगाना चाहते हैं तो एक नींबू लें और उसको अपने सिर के ऊपर से सात बार वार करके उसके दो टुकड़े कर दें। इसके बाद बाएं हाथ का टुकड़ा दाईं तरफ फेंक दें और दाएं हाथ का टुकड़ा बाईं तरफ फेंक दें। ऐसा करने से आपके बिगड़े हुए काम फिर से बनने लगेंगे और रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त होगा। चौथा है नौकरी में सफलता प्राप्त करने के लिए नींबू का उपाय। अगर आपको नौकरी में सफलता चाहिए तो सुबह सबसे पहले नींबू और चार लौंग लेकर हनुमान मंदिर जाएं। इसके बाद मंदिर में नींबू पर चारों लौंग गाड़ दें और फिर हनुमान चालीसा के पाठ के बाद ओम श्री हनुमंते नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें और ईश्वर से सफलता के लिए आशीर्वाद मांगे। इसके बाद लौंग नींबू को साथ ले जाएं जहां इंटरव्यू देने जाना है और इंटरव्यू दे, वहां पे आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। पांचवा जो है वो है समृद्धि के द्वार खोलने के लिए नींबू के उपाय। समृद्धि के द्वार खोलने के लिए नींबू का यह चमत्कारी टोटका आप ज़रूर करें, आपको लाभ होगा। आपको करना बस यह है कि सबसे पहले चौराहे पर जाकर नींबू से सात बार अपने ऊपर वार लें और फिर उसे काट कर दो भाग कर लें। नींबू के कटे हुए जो पहले भाग को है उसे आप पीछे की तरफ फेंक दें और दूसरे भाग को आगे की तरफ फेंक दें और फिर अपने घर आ जाएं। ऐसा करने से घर में सुख शांति के साथ साथ sukh samridhi का भी वास होता है।